हम algebraic multiplication का जो यह सुत्र है crosswise multiplication का इसमें sum of products हम direct answer लिख सकते हैं यहाँ पर देख रहे हैं कि दो sum है और इन दो sum का में हम इसी formula से इसी सुतर से direct answer लिख सकते हैं देखें यह direct answer लिखा हुआ है तो आईए हम explain करते हैं कि यह answer कैसे आया हमारे पास हम direct answer कैसे लिख सकते हैं दो-दो sum है हमारे पास तो एक ही sum के 3 steps होते हैं और 2 sum के होगे 6 अपके steps और फिर उसके answer को add करना एक long process आईए यहाँ पर देखें हम सिधा answer लिख सकते हैं कैसे हैं पहला आप जानते हैं कि यह जो vertical है पहला step इस vertical दोनों का vertical ले लेंगे तो हमारा और उसको add कर देंगे तो answer आजएगा यहाँ भी vertical multiply करो यहाँ भी करो तो 4x into 2x यहाँ 8x square और 3x into 2x यहाँ 6x square तो 8 plus 6 क्योंकि plus का समय है तो 8 plus 6 यहाँ 14x square तो एक step हो गया यहाँ हमने दोनों का first step लेना है और उसको add कर देना है दूसरा step है आपका cross wise multiplication आप देखें सबका cross लेते जाएए और उसको calculation करते जाएए प्लस करते जाएए इसे 4 3 दा 12 and 2 into minus 5 यहाँ 12 minus 10 2x हो गया 2x यह multiply करें तो minus 3 2x minus 3x तो minus 1x हो गया 1x plus 2 दा 4x तो 4x minus 1 यहाँ 3x हो गया यहाँ सबको cross करते गई और add करते गई थर्ड स्टेप है आपका vertical का तो minus 5 into 3 minus 15 2 into minus 1 यहाँ minus 2 तो minus 15 minus 2 तो minus 17 आपके सामनी यह answer है तो आप देख रहे हैं तो कितना है जी एक बार फिर repeat कर लेते हैं next sum में हम repeat हो जाएगा next sum कर लेते हैं same process है तो आप देखिए next example 4 में भी same आपके three sums हैं यहाँ पर two sums से देखें यहाँ पर अब three sum आ गए हैं three sums का भी answer हम direct लिख सकते हैं देखें कितना क्या खूब है यह तरीका क्या सुन्दर है यह vertical cross wise multiplication कितना fantastic है तो कितने ही समा आ जाएं हम direct answer लिख सकते हैं इसे चाहल जब रहा है चाहलो arithmetic है आप देख रहे हैं यहाँ पर कि answer आप देखेंगे कि कैसे आएगा तो आप first step वही same vertical है सबका first step ले लिजी तो 6 x 3 18 x square और 4 x 2 8 x square तो 18 plus 8 26 26 5 x 3 15 x square तो 26 plus 15 यहनी 41 x square हो गया है पर्स step हो गया सबका यह second step है cross y सबकी cross करिए और add कर दीजी जैसे 3 into 2 x 6 x और 6 बंदा 6 minus 6 तो जीरो हो गया 6 minus 6 0 यह हो गया 4 x minus 6 x minus 6 और plus 4 minus 2 x यह चुआया है तो इसको हम यह calculate करेंगे तो 20 x हो गया यह 5 into 4 20 x 20 x minus 2 18 जो पहले minus 2 x आया था 18 x 18 x plus 6 x और 24 x हो गया तो इस पकार से हम cross wise करते गए और add करते गए और जहा हम minus हो माइनस ही करतेंगे तो हमारा cross wise का सारा second step पूरा हो गया अब third step के लिए वह हम काम करेंगे vertical multiplication तो यह आया 2 and that minus 1 करेंगे multiply minus 2 यह आया minus 3 minus 2 minus 3 minus 5 और यह है 8 8 minus 5 3 तो आप देख रहे हैं 3 sum का जो answer है किस पकार से हम single step में हम लिख सकते हैं तो इसके आगे अगर हम one sum और लिख दें और two sum और लिख दें तो सब का answer भी इसे पकार से लिखा जा सकता है Sum and difference of product यानि इसमें देखेंगे यह products में sum भी है और difference भी है यानि subtraction भी करेंगे हम multiply भी करेंगे और addition भी करेंगे हमारे पास three sums है first two sum है अपने addition के next है अपका subtraction का तो इसमें भी वही same operation करेंगे वर्टिकल है फिर crosswise है यह फिर वर्टिकल है तो पहले हम वर्टिकल करेंगे यानि four को three से किया 12x square 12 और 6 to the 10 12 plus 10 तो 22 22 पहले देखें का 12x square आया और यह 12x square आया 24 12 plus 12 24 24 minus 20 तो 4x square यह अमारे पास first vertical का answer आया second step क्या था आपका crosswise का यह तो crosswise करें देखे 4 on the 4 and minus 6 तो हमारे पास आया 4 minus 6 minus 2 और यह आया 8x 8x minus 2 हमारे पास आया 6 6 plus 30 तो 36 हो गया 36 36 में से हमने 10 minus करेंगे क्यों 5 to the 10 36 minus 10 26 तो minus क्योंकि हम minus है यहां पर इसलिए sign change कर दो इसका 26 यह आया minus 16 तो हम sign change करें क्योंकि हम minus का है तो 26 plus 16 हो जाएगा यह 4 4 ता 16 26 plus 16 यह 42 x हमारे पास यह आंसर है उसके बाद है second step हो गया यह इसके हमने sign change करने है बस थर्ड़ सेफ है आपका वही वर्टिकल और वर्टिकल में वही हम वर्टिकल multiply करेंगे और यह बस sign change करेंगे इसका यह आया minus 2 2 on the 2 minus 2 और यह आया 20 तो 5 for the 20 20 minus 2 तो आया हमारे पास 18 तो 18 यहां पर है minus 18 फ्लस 8 हो जाएगा sign change करेंगे तो 18 फ्लस 8 26 तो इस परकार देख रहे हैं आपके 3 sum में इसमें multiplication भी है addition भी है और subtraction भी है किस परकार से हम जो इसका answer जो और रहल निकाल सकते हैं यह एक व्यदिक मेथमडिक्स के सुत्र धरो तिरेक भ्याम से ही हो सकता है crosswise multiplication इस परकार से और आगे पीछे और बहुत सारे sum लिख सकते हैं इसमें और इसके job patient हम कर सकते हैं तो मुझे आशा है मुझे कि आपको बहुत अच्छा लगा हुआ और इस वीडियो को जदे से जदा लोगों को subscribe करें इस channel को जदे से जदा लोगों को subscribe करें और share करें और like करें तो ताकि आपकी बाकी जो और भी friends हैं उनको भी इस वीडियो का love मिल्स की Thank you very much for watching the video Thank you